आजकल युवाओं की मानसिक्ता को देखते हुए बाजार में नए नए बाइकर्स आक्सेसरीज आ रहे हैं आईए डालते हैं उन पर एक नजर भारत ये नौजवानों की नई पीडी ने बाइकर आक्सेसरीज को एक नया रंगरूप दे दिया है एक आक्ड़े के अनुसार पिछले दस सालों में बाइकर्स आक्सेसरीज का बाजार करीब पांच गुना बढ़ा है तरह तरह के इनोवेटिव प्रोड़क्स बाजार में उतारे जा रहे हैं ये देखे जैकेट्स दिखने में भले ही भारी भरकम है लेकिन असलियत इसके विपरीथ है ये बहुत ही हलके हैं हमने जैकेट्स बनाई है पैंट्स बनाए है गलव बनाए है शू कवर्स बनाए है जो के आप बारिशों में भीगेंगे निए उसको पैंके और वो जैकेट इतने से पहुच में आ जाएगी राइडर्स के पास रखने की जगा नहीं होती तो वो आप जेब में भी डाल सकते हैं जैकेट जैसे आप रिंग शॉल देखते हैं ऐसे आप समझे ये रिंग जैकेट है तो ये इतने से पहुच के अंदर आपकी जैकेट, पैंट सब आ जेंगी और आप अपने छोटे से पहुच में उसको रख सकते हैं लैप्टाप बैग में रख सकते हैं और बारिश भी तो आपने उसको पहन लिया पहनने और ढोने में अरामदाएक ये जैकेट बाईकर्स के कपड़ों को धूल और वर्षा से बचाते हैं उसी तरह जूते की रक्षा के लिए बादार में बाईकर्स शू कवर्स भी मिल रहे हैं हमने शू कवर्स निकाले कि लोगों के शू गीले हो जाते हैं जराबे गीली हो जाते हैं पैंट नीचे से गीली हो जाते हैं तो हमने शू कवर्स निकाले हैं जोब जूते पे ही वो शू कवर्स डाल देंगे और उस पे मोटर साइकल चलाएंगे और वो आपके शूज जराबे कुछ गीला नहीं होगा जितने गलव्स हैं, जितनी जैकेट्स हैं, टैंट्स हैं, शू कवर्स हैं सब ब्रीधेबल फैबरिक के हैं Means उसमें पानी नहीं जाएगा और उसमें हवा जाएगी तो आपको गर्मी नहीं लगेगी बाइकर्स अक्सेसरी के बढ़ते बाजार का मुख्य कारण है भारत में युवाओं की बड़ी आबादी और कम उम्र में मिली आर्थिक स्वतंत्रता नतीज अतन वे मौलिक उप्योगी वस्तूओं के साथ साथ सुविधा दायक चीजें भी खरीद रहे हैं कर दो कर दो कर दो